अगर आप अपाईज हो और आपको सीरियल किलर से बदला लेना है तो आप क्या करोगे इसी एक इंटरस्टिंग कंसेप्ट के साथ आज की मूवी आती है आज में एक स्में करने वाला हूँ दफाइव ये 2013 की कोरियन मूवी है ये एक revenge thriller है तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार होती है और हमारा main character Anna हमें दिखती है Anna के job पर होती है Anna का job जो होता है इसे वो blocks किरा कर अलग-अलग designs बना सकती है वो TV company के रिए ये सब करती है अब हमें Anna के family दिखती है इसमें इसी daughter और इसका husband है ये जो family है इन्होंने अभी-भी घर बाई किया है इसो अच्छे तरह से mother and daughter paint करते है इस पर अपना नाम लिखते है home sweet home का port लगाते है अपने एक beautiful life के शुरुवात एक नए घर में वो करने वाले होते है अब next year में हमें एक आदमी street से जाता हो दिखता है वो एक सुमसान जगह आता है यहाँ पर एक prostitute होती है उसे उठा लेता है और अपने घर लेकर जाने वाला होता है घर जाने से पहले एक super shop में आता है इसी super shop में एना उसकी daughter और उसका husband ये तीनों आये होई होती है एना के husband को cigarette पेने की आदत होती है एना कोई अच्छा नहीं लगता तो उसे वो quit करवाना चाहती है एना का husband ये हाँ cigarette लेता है पर इसके लिए वो मना कर देती है daughter जब shopping कर रही होती है तो इस prostitute को देख लेती है ये दोनों semi age की होती है और ये दोनों 21 school में पढ़ती है ये इसकी ही classment होती है ये सिर्फ 14 years की होती है जब daughter उसकी friend से पुछती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो तो वो कहती है कि उन्हें uncle के साथ मैं आई हुई हूँ जिस आदमे ने इस prostitute को उठाय था उसे वो अपने uncle बुलाती है एना अपने daughter से पुछती है कि वो कौन थी तो वो बता देती है अपने uncle के साथ आई है ये भी उससे गई थी है यहाँ एना इस आदमी को देख ली थी है अब हमें next scene में यही prostitute और वो आदमी दिखता है ये टेबल वर पड़ी हुई होती है ये जो आदमी है ये actual में serial killer होता है इसने टेबल पर उसे बांद दिया होता है और उसको वो काट रहा होता है एक दिन सुबा एना की daughter का birthday होता है इसका cake लेने के लिए वो एक bakery में आते है एना की daughter को एक special cake चाहिए होता है पर उसे वो लेने नहीं देती ये बहुत ही unhealthy होता है ऐसा उसे लगता है एना की daughter नाराथ होकर उस shop से बाहर आ जाती है street पर वो अपने glassman की uncle को देखती है उसके pass हो जाती है उससे कहीती है कि मैंने तुमें कल देखा था एना कहा है इसके बारे में उसे बुझती है अब जो एक killer है इसे problem हो चुकी है जिस लड़की को उसने मारा है इसे ले जाते हुए एना की daughter ने देख लिया है ये situation उसे handle करनी होती है एना को कहता है कि वो तुम से मिलना चाहती है वो मेरे घर पर है क्या तुम उससे मिलने चलोगी अगर तुम्हें transport का problem होगा तुम्हें तुम्हें चोट दे सकता हूँ एना की daughter कहती है कि मुझे आज ज़रा लेट हो रहा है एना की mother भी वहाती है mother के पास फिर वो चली जाती है यह दोनों जब जा रहे होते है तो इनकी number plate यह serial killer देख लेता है रात में जब यह cake काटते है तो एना की daughter उनसे present मांगती है एना और उसके husband यह दोनों एक दूसरे जगर ने लग जाते है यह pretend कर रहे होते हैं कि इन्होंने इसके लिए कुछ भी present नहीं लाया है एना फिर जब hall में जाती है तो उसे देखता है कि वहाँ एक design बनी हुई है एना ने box kit trick की होती है यह trick जब खतम हो जाती है तो इसके last में एक अच्छा सा mobile होता है यह देखकर एना की daughter बहुत ही खुश हो जाती है रात में जब एना और एना का husband सोने जा रहे होती है उससे पहले एना का husband बहार आ जाता है वो जब उसका lighter निकालता है उस पर लिखा होता है कि dad please don't smoke यह देखकर उसे हसी आ जाती है पर एना यह सब देख लीती है एना बहुत ही ज़ादा गुस्सा हो जाती है क्योंकि अपने husband को उसे smoke नहीं करना देना होता एना गुस्से गुस्से में ही shower में चली जाती है उसे कुछ आवाज है सुनाए देती है जब बहार आती है और पानी पीती है तब killer उसके पीछे खड़ा हो होता है यह hall में देखती है तो उसका husband और उसकी daughter तोनों खायल पड़े हुए है यह killer फिर उसको भी जखमी कर देता है यह alarm बजाने की कोशिश करती है पर यह करनी पाती इसके बाद एना हमें directly hospital में दिखाई गई है एना का blood dive RHO होता है डॉक्टर जब यह देखता है तो कहता है कि बहुत ही कम लोगों का होता है यानि कि जो blood एना को लगने वाला है वो भी कम ही available होता है डॉक्टर जोता है इसका अलग agenda इसके बिच होता है एक्चुल में डॉक्टर की बेटी भी इसी hospital में एड्मी होई होती है इसके बेटी का भी blood को भी यही होता है पर इसकी बेटी बहुत ही ज़दा सीक होती है इसे organ transparent की ज़रूत होती है जब press conference चलती है तो डॉक्टर से पूछा जाता है कि क्या यह बच सकती है उसके मन में ज़रा conflict होती है लास्ट में कहें देता है कि इसकी जीने के chances बहुत ही कम है रात में फिर एक injection लेकर एना के रूम में आता है एना unconscious ही होती है पर उसे सब याद आता रहता है killer उसके daughter उसके husband को मार रहा था यह सब वो देख रही होती है डॉक्टर उसके पास आकर कहता है कि मैं बहुत ही sorry हूँ मुझे यह नहीं करना चाहिए पर मेरे पास कोई option ही नहीं है एना अगर मर जाती है तो उसके organ इसकी daughter को मिल सकते है यह injection उसे देने ही वाला होता है तब ही एना उसका हाथ पकड़ लेती है यह फिर से होश में आ जाती है एना की जीने की चाहत यह बहुत ही जाता होती है क्योंकि अब उसे बदला लेना है इस serial killer से अब next scene में हमें दिखता है कि दो साल गुजर चुके है एना वेलचेर पर है क्योंकि वो चल नहीं सकती है उसकी हेल्प करने के लिए हाईजिंग नाम की उसकी एक फ्रेंड है यह दोनों एक बेकरी में होते है यहाँ एना फिर से वही केक दिखती है जो उसकी डॉर्टर को चाहिए था यह केक वो बाई कर लेती है हाईचन जो कारेक्टर है यह बहुत ही चीरफुल है बेकरी के शॉप अनोर को कहती है कि आप आईजे इसके लिए कुछ डिस्काउन मिल जाएगा बेकरी के शॉप अनोर को बहुत ही बुरा हो महसूस करा दिये और वहाँ से अलकॉल वो ले लेती है यह फ्री में लेती है इसके लिए इसे पहुत ही जादा खुशी होती है एना जब पहार आती है तो उसे दिखता है कि जैसे सिरियल किलर था वैसा ही दिखने वाला एक आदमी स्टीट से जा रहा होता है वो फिर अपने वीलचेर से आके जाती है उसके हाथ में चाख होता है उसे वो मारने वाले होती है तब ही उसका फेस वो देख लेती है इस सिरियल किलर नहीं होता हैजीन और आना फिर हमें पुलीस टेशन में दिखते है पुलीसे से कहती है कि तुम एसा नहीं कर सकती बहुत ज़रा कम्पलेंट्स आयना क्या थे है यह हमेशा वो करती रहती है पुलिस कहती कि हम तुम्हारे डॉर्टर के केलर को ढूंड लेंगे आयना और हैजिन को पुलिस जो भी बता रही होती है यह हमेशा से पता होता है एकी बात वो हमेशा कहती है तो यह उनके पीछे बोलती है इनको पुलिस पर अब थोड़ा सा भी विश्वास नहीं होता एना अपने घर आती है उसे हाईजिन का साथ नहीं चाहिए होता पर हाईजिन भी उसके पीछे पीछे उसके घर पर आ जाती है Hygiene God पर बहुत ही बिलिव करती है Anna को भी प्रे करने के लिए वो बोलती है Anna के जो letters होते हैं है hygiene के पास आते है Government को hygiene का address उसने दिया होता है hygiene फिर उसके letter उसे वापस कर देती है Anna को बहुत irritating लगने लग जाती है तो उसे जाने के लिए वो बोलती है अब हमें दिखता है कि Anna रात में एक lighter ढूंड रही है जो serial killer था उसने उसके husband का lighter ले लिया था अगर वो internet पर ये sell कर रहा होगा तो इस lighter को ढूंड रही होती है ये एक limited edition का lighter होता है तो इसके पास ये सब होती है जब रात में एक buyer से वो बात करने लग जाती है तो उस lighter के बारे में बोच्ती है बोच्ती है कि क्या उस पर कुछ carvings वगरा है वो गहता है कि हाँ उस पर don't smoke dare ये लिखा हुआ है ये अब जोकन ना हो जाती है ये message जहां से आ रहे है इसका IP address वगरा सब लिख लेती है ये इसे मिलने के लिए बुलाना चाती है पर जो sale करने वाला होता है ये इस conversation से exit कर लेता है एना फिर रात में एक सुमसान जगा पर हमें दिखाए कई है वो कुछ पैसे गुंडों को देती है और वो gun buy करना चाती है ये अकेली है और wheelchair पर है इसलिए गुंडे वापस आते है इसे मारते है और उनकी गर्म भी वापस ले लेते है एना इसके लिए कुछ भी कर नहीं पाती रात में हाईजिन फिर से एना के पास आती है जो कर एक उन्होंने buy किया था अब वो इसे light करते है हाईजिन फिर एना को समझाती है ये जो मैं prayer करती हूँ ये सिर्फ मेरे लिए करती हूँ हाईजिन को breast cancer था उसका पदी जो था इसे छोड़ कर चला गया था ये बहुत ही pain में है और इसे जिने के लिए सिर्फ तीन महीने है ये कहती है कि prayer करने से मुझे बहुत अच्छा लगता है वो एना को भी कहती है कि अभी भी तुमारे पास बहुत साइज चीजे है जिसके लिए तुम grateful हो सकती हो तुमारे ओर्गन से तुमारे body है ये healthy है तुम paralyzed हो पर इससे जादा कुछ फरक नहीं बढ़ता तुम God को इन सब चीज़ों के लिए अभी भी thankful हो सकती हो अना फिर internet पर organ donation के बारे में साच करती है एक सूबा जिस doctor ने उसे मारने के कोशिश की है उसे वो बुलवा दिये उससे कही थी कि मुझे list चाहिए जिन लोगों को organs चाहिए इन सब लोगों के मुझे list चाहिए वो खेहती के मुझे पाच लोग चाहिए इसमें पहला जो है ये किसी के भी घर में घुश सकता है और चीज़े बना सकता है ऐसा कोई चाहिए दूसरा hacker चाहिए तिसरा किसी को भी मार सकता है पुलिस का background जिसका होगा वैसा एक आद में चाहिए एक डॉक्टर उसे चाहिए और ये पाच ही होती है इसलिए इस movie का नाम The Five है डॉक्टर उसे पुछता है कि इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा ये खेहती है तुमारे daughter को organ चाहिए ये उसे life दे सकती हो यानि ये एना अपने आपको मार देगी और ये उसके organ निका कर अपने बेटी को लगा सकता है ये जो बाकी तीन लोग है इने भी organ चाहिए तो अपने organs इने देने वाली होती है इसका ब्लान होता है इन सब लोग की help लेकर अब वो serial killer को मारने वाली होती है अब एना को ये जो लोग लगने वाले है ये सब दिखाये जाते है इसमें से पहला जो है पुलिस के background वाला है इसकी wife बिमार होती है और उसे organ लगने वाला होता है उसकी wife ये जो हाला थे इसके लिए उसको ही वो blame करती है ये उसका हमेशा खयाल रखता है next character जो है ये गैंग के लिए काम करती है ये एक hacker होती है इसकी mother के operation के लिए इसे organ लगने वाला होता है इसके बात जो होता है जो breaking कर सकता है इसे अपने लिए organ चाहिए होता है जब Anna इन सब लोग के पास जाती है और इन्हें समझाने के कोशिश करती है पर इस पर कोई भी believe नहीं करता Anna फिर doctor को call लगाती है उससे कहती है अगर तुम्हें लगता है कि हमारा operation successful रहना चाहिए तो तुम्हें भी इस पर cooperation करना पड़ेगा जो सब लोग है इन्हें डॉक्टर भूलवाता है इन्हें सब को जो समझाता है यह जो deal है यह करने के लिए अब डॉक्टर बता रहा है तो यह मान जाते है हैकर को Anna फिर IP address दे दीती है हैकर को अपने boss से यह सब करने के लिए help चाहिए होती है यह जब उसके boss के पास जाती है तो उसका boss उससे demand करता है उसे इससे intimate होना होता है हैकर के पास कोई option नहीं होता तो इसके लिए हो मान जाती है अब जब अब आवार मेंट का address मिल चुका है तो वहाँ breaking करने के लिए तो इससे खोल सकता है इस आदमी को भेज देती है इसका नाम glass आय होता है यह जब घर के अंदर गुश जाता है तो उसे lighter मिल जाता है जिसका यह घर था इस आदमी का टेहो फिर रात में पीछा करता है उसे taser से tease करता है और घर पर लेकर आता है एना जब इसे देखती है तो एक killer नहीं होता इसे वो बाढ़ देती है यह जब भोश में आता है तो इससे सवाल भोशने लग जाती है इसे वो डाना रही होती है अगर इसने कुछ questions का answer नहीं किया तो उसे मार देगी यह फिर उसे कहता है कि मैं taxi driver हूँ यह जो lighter था एक client का घिर गया था इस client का location वेगरा सब कुछ वो बता देता है जिस shop से एक killer आया था इस shop का नाम भी उसे बता देता है एना फिर इसे छोड़ देती है एना सब को कहती है कि जिस आदमी को तुमने ढूंड़ा है एक गलत है इने और भी अब काम करना पड़ेगा यह इससे खुश नहीं होती है टेहो डॉक्टर के पास जाता है उसे जब situation हुए यह सब समझाता है टेहो डॉक्टर से कहता है कि मैं ही directly एना के पास जा सकता हूं उसे मार कर अब उसका organ निकाल सकते है इसके लिए डॉक्टर भी मान जाता है यह करने के लिए एना के घर पर जब ठेहो आता है तो वहाँ hygiene होती है यह वहाँ करनी बाता जब hygiene वहाँ से चली जाती है तब taxi आ जाती है उसका जो chance होता है वो चला जाता है एना को hacker call लगा दिए उसे वो मिलने के लिए बुलाती है एना जब वहाँ जाती है तो hacker का boss भी उसके साथ होता है hacker अपने boss की help लेकर एना के organs निकालने वाले होती है इसका boss जो होता है यह बहुत ही घटिया होता है इसका अलगी plan होता है यह इन दोनों के organs सेल करने वाला होता है यह दोनों फिर रेजिस्ट करती है पर टेहो वहाँ आ जाता है इन दोनों को बचा लेता है एना को टैक्सी से पीछा ही कर रहा था यह सब लोग एकी room में फिर मिलते है जो सब situation अप हो कही है इस पर वो discuss करते है एना फिर उन्हें एक गोली दिखाती है वो कहती है कि अगर मैंने एक गोली ले ली तो मेरे सब organs खराब हो जाएगे यह किसी को भी काम में ने आएंगे अगर मुझे फिर से तुमने मानने के कोशिश की है तो में ले लोगे वो फिर उन्हें उसके पुराने घर पर लेकर आती है इस सिरियल गिलर ने कैसे उसके हजबन और उसके डॉर्टर को मारा है इस सब उन्हें कहती है इन सब को बहुत ही बुरा लगता है और इसे पुरी तरीके से मदद करने के लिए वो रेडी हो जाते है ड्राइवर ने एना को सिरियल गिलर को उसने कहा चोड़ा था इसका पता दे दिया था जिस शौप में हो गया था इसे वो भी मालू में हैकर की मदद से वहाँ से वो कस्टमर बेस निकाल लेती है हर नमबर पर वो कॉल करती है इसमें से एक नमबर हैकर का होता है जब उसे कॉल करती है तो उसका आवास पहिचान लेती है इसके बाद नेक सिन में हमें सिरियल के लिए दिखता है एक और दुसरी लड़की को उसने अपने घर पर लाया होता है इस लड़की को पता चल जाता है ये कुछ गलत उसके साथ करने वाला है वो हाँ से भागने कोशिश करती है इससे पकड लेता है इससे वो मार देता है जिस लड़की को मारता है इन्हें वो छोटी सी डॉल में करनवर्ट कर देता है येने कहता है कि अब तुम फिर से बौन होगी और बहुत ही ब्यूटिफुल बन जाओगी ये अपने आपको आर्टिस समझता है लास आय और एना दोनों सीरियल किलर के घर के बाहर फिर बेट जाते है ये गाड़ी में होते है और एक किलर बाहर निकलता है लास आय उसे बुछता है कि क्या ये यही है ये कहती ही कि मुझे ठीक से उसे देखना पड़ेगा किलर नोटिस करता है कि सचपी से अस विया कालिया आया ये खिड़की से अंदर जाकता है अना अब इसे अच्छी तरह कैसे देख लेती है और इसे पहचान लेती है यह जो कार की लास्स होती है इस वर फिल्म चड़ाई होती है वो अंदर देखने पाता पीछे से वो देखने कोशिश करता है पर यह दोनों जूख जाते है जब एक किलर चला जाता है तो क्लास आये एना को घर में गुषने के लिए मदद करता है जब एक घर में जाती है तो बहुत सारी डॉल्स देखते है याने की बहुत सारी लड़कियों को उसने मार दिया है वो अपनी डॉर्डर का फून और उसका नीक लेस यह दोड़ीज के लिगती है जो कुछ चीज़े होता है उसकी कुछ चीजे घर पर रह जाती है तो डी तर में फेश्ये घर में वाप है क्योंती है यह से कहता है कि स्पेशल आफर है